की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। तो चलिए बनाते हैं। पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का पत्ता गोभी लिया था, जिसे काट लिया है। तीन चार आलू लिए थे, जिन्हें छील कर कट कर लिया है। गैस पे रखी एक कढ़ाई, इसमें डाला तीन चार चम्मच सरसों का तेल। तेल गर्म हो गया, एक चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग डाल देंगे। जीरा भुन जाएगा, हमने इसमें डाल दिया एक बड़े साइज़ का लच्छे में कटा हुआ प्याज और अब हम प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे। प्याज भुन जाएगी, हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे भी हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद तुरंत ही हम सबसे पहले ऐड करेंगे पत्ता गोभी। तो देखिए, पत्ता गोभी को बहुत ज़्यादा बड़े बड़े पीसेज में ना कट करें छोटे छोटे टुकड़े में काटें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये देखिए, पत्ता गोभी डाल करके हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर भूनेंगे। तो ये धीरे धीरे पचेगा। अभी आपको क्वांटिटी ज़्यादा लग रही होगी, बट ये जैसे ही सॉफ्ट होगा इसकी क्वांटिटी भी कम हो जाएगी। तो बस इसी तरह से मिक्स कर दिया हमने सारा पत्ता गोभी और दो से तीन मिनट तक हम इसे भूनेंगे। पत्ता गोभी में बहुत सारा पानी होता है तो आपको सब्जी में अलग से बिल्कुल भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। आलू को मैंने ऐसे चौकोर टुकड़े में काटा है। आप अपनी पसंद के अनुसार किसी भी शेप में काट सकते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स करके हम थोड़ा सा भून लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक स्वाद के अनुसार डालें, मिला देंगे अच्छे से। नमक डालने से जो सब्जी है वो अपना मॉइस्चर छोड़ेगी और अपने ही मॉइस्चर में पकेगी। तो ढक करके हम सब्जी को लो मीडियम फ्लेम में पकाएंगे लगभग पाँच से छः मिनट तक। फिर हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी मटर, साथ ही साथ दो बारीक कटे हुए टमाटर। इस टाइम पे जो आलू है वो काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो गए हैं। तो मटर बहुत ज़्यादा गली हुई नहीं अच्छी लगती है, इसलिए हमने मटर को बाद में डाला है। अगर आपको एकदम गली हुई मटर पसंद है तो आप पत्ता गोभी के साथ ही डाल सकते हैं। और फिर से हम इसे ढक के पका लेंगे जब तक टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। इसमें हमने दो तीन हरी मिर्च को ऐसे बड़े बड़े टुकड़े में काट के डाला है। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच हम धनिया पाउडर डाल देंगे। चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और यहाँ पर एक चम्मच जाएगा अमचूर का पाउडर। एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे जो कि सब्जी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगा, साथ ही साथ देखने में भी हमारी सब्जी बहुत अच्छी लगेगी। मिला देंगे अच्छे से और अब हम सब्जी को मसाले के साथ पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। तो फ्लेम को यहाँ पर आप मीडियम या लो अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और सब्जी को अच्छे से कलरने देंगे, यानी कि फ्राई होने देंगे। फिर लास्ट में हमने डाला है आधा चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला लास्ट में डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और अब आप देख सकते हैं कि जो हमारी सब्जी है वो अच्छे से पक चुकी है। काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया डाल देंगे।
अब सब्जी को हम थोड़ी देर और भूनेंगे, तब तक भूनेंगे जब तक कि सब्जी हल्की हल्की से नीचे से लगने ना लगे। तो जलने नहीं देना है, लेकिन जैसे ही थोड़ा थोड़ा सा लगने लगे, यानी कि सब्जी जो है वो अच्छे से भुन चुकी है। ये सब्जी को आप इस तरह से धीरे धीरे जितने बढ़िया से भूनेंगे उतना ही बढ़िया इसका टेस्ट आएगा। तो आप देख सकते हैं सब्जी कितनी बढ़िया से भुन गई है। तो मसाले डालने के बाद हमने कम से कम इसे पाँच से सात मिनट तक और इसी तरीके से खुले में धीमी आंच में भूना है। अब हमारी जो सब्जी है वो बनकर के बिल्कुल तैयार है। इसे हम निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट में। गर्मा गर्म पराठे के साथ आप इस सब्जी को खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। भाई मुझे तो आलू पत्ता गोभी की सब्जी गर्मा गर्म चावल के साथ बहुत पसंद है। आपको कैसी लगी रेसिपी फीडबैक में ज़रूर बताइएगा।